जय Jagannath YouTube channel smile family Odia को आप लोग को स्वागत है। अगर आप मेरा वीडियो आप लोग देख रहे हैं, वीडियो अगर आप लोग का अच्छा लग रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए कुछ पैसा नहीं पड़ता है और बिल्कुल फ्री है। और सब्सक्राइब करने के बाद साइड में बेल आइकन आएगा, उसको दबा लीजिए। जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँगा नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। और कोशिश कीजिएगा कि हर टाइम की वीडियो पहले से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि वीडियो का बीच में, अंदर में, लास्ट में बहुत सारे टिप्स मैं बताता हूँ जो आपके लाइफ में ज़रूरत है और उसको आप यूज करके आपका लाइफ को अच्छा बना सकते हैं। और जैसे आप लोग को पता होगा कि आज हम जो टॉपिक बात करना चाहते हैं, आप थंबनेल देख के मालूम हो गया होगा। आज हम बात बात कर रहे हैं पितृदोष के कारण आपका क्या होता है, उसका प्रतिकार क्या होगा और पितृदोष से हम लोग का क्या खराबी होता है। हमारे पूर्वज या पितर जो अनेक प्रकार की कष्टकर योनि में अतृप्ति, अशांति और असंतुष्टि अनुभव करते हैं। जैसे आप लोगों को पता है, हम लोग जब मर जाते हैं तो हमारा शरीर जब ख़त्म हो जाता है तब आत्मा का रूप में हम वास करते हैं। अगर किसी कारणवश मोक्ष नहीं मिल पाता है तो उनसे हमारा आशा करते हैं कि उन, हम उनके मोक्ष को प्राप्त कर सकते हैं। जैसे हमारा कोई भी अगर पूर्वज अगर मर जाते थे तो क्या होता था, वो लोग आशा रहता था अगर उनको मोक्ष नहीं मिल पाता था तो वो कोशिश करते थे कि हमसे वो मोक्ष पाए। इसीलिए वो क्या करते थे, जिससे उनका अलग जन्म ना हो सके एवं उन, उनका मोक्ष ना हो सके, उनके भटकती हुई आत्मा को संतान से उनके आशाएं होते हैं कि वो आदि अनेक आशाएं पूर्ण किया जाए तो वो आशीर्वाद देते हैं। यदि पितर का असंतुष्ट रहे तो संतान की कुंडली में दूषित हो जाता है एवं अनेक प्रकार की कष्ट परेशानियां उत्पन्न करती है। फलस्वरूप कष्ट तथा दुर्भाग्य का सामना करना पड़ता है। अगर पितृदोष आपके राशि में है, आपका ग्रह में है, तो आपको बहुत सारा कष्ट उठाना पड़ेगा। यदि किसी जातक की कुंडल में पितृदोष होता है तो उसे अनेक प्रकार परेशानियां, हानियां उठानी पड़ती है। जो लोग अपने पितर को तर्पण एवं श्राद्ध नहीं करते उन्हें राक्षस, भूत, प्रेत, पिशाच, डाकिनी, शकिनी, ब्रह्म राक्षस आदि विभिन्न प्रकार से पीड़ित करते रहते हैं। अगर घर में कलह हो तो अशांति रहती है, ये रोग पीड़ाएं पीछा नहीं छोड़ती है, घर में आपसी मतभेद बनी रहती है, कार्य में अनेक प्रकार बाधाएं उत्पन्न हो जाती है, अकाल मृत्यु का भय बना रहता है, संकट, अनहोनी और अमंगल की आशंका बनी रहती है।
संतान की प्राप्ति में विलंब होता है और घर में धन का अभाव भी रहता है। अनेक प्रकार महादुखों का सामना करना पड़ता है। अगर पितृदोष खराब है तो ये सारी चीज़ें आपको उठाने पड़ता है। घर में आए अपेक्षा खर्च बहुत अधिक होता है। घर में लोगों का विचार नहीं मिल पाता है, जिसके कारण घर में झगड़े होते हैं। अच्छी आय होने पर भी घर में बरकत नहीं होती है, जिसके कारण धन एकत्रित नहीं हो पाता। संतान के विवाह में काफ़ी परेशानियाँ और विलंब होता है। शुभ तथा मांगलिक कार्य में काफ़ी दिक्कत उठानी पड़ती है। अथक परिश्रम करने के बाद भी थोड़ा बहुत फल मिलता है। बने बनाए काम बिगड़ने देरी नहीं लगती। अगर पितृदोष आपका खराब है तो ये सारी चीज़ आपका लक्षण देखे होंगे और होता रहा होगा आपका ग्रह में। और पितृ की शांति तर्पण आदि करने से पाप क्या होता है, आपको ये बताता हूँ कि पितरों की शांति एवं तर्पण आदि ना करने वाले मानव के शरीर में वो रक्तपान या पितृगण करते हैं, अर्थात तर्पण ना करने से कारण से आपका शरीर से रक्त शोषण करते हैं। अगर आप पितृलोक को अगर श्राद्ध नहीं देंगे, पिंड नहीं देंगे, उनको शांति के लिए, उनका आत्मा शांति के लिए अगर उनको तर्पण नहीं करेंगे तो आपका शरीर से वो रक्तपान करते हैं। पितृदोष की शांति हेतु श्राद्ध, नारायण बलि कर्म या महामंत्र मृत्युंजय मंत्र करनी चाहिए। श्राद्ध आदि किसी मृतात्मा को लगातार तीन वर्ष तक श्राद्ध नहीं किया जाए तो वो जीवात्मा प्रेत योनि में चली जाती है और ऐसी प्रेतात्मा को शांति के लिए त्रिपिंडी श्राद्ध कराया जाता है। नारायण बलि कर्म यदि किसी जातक को कुंडली में पितृदोष है एवं परिवार में किसी असामयिक या अकाल मृत्यु हो तो वो जीवात्मा प्रेत योनि में चली जाती है एवं परिवार में अशांति के कारण वातावरण उत्पन्न करता है। ऐसे स्थिति में नारायण बलि कर्म करना आवश्यक हो जाता है। महामृत्युंजय मंत्र जाप एवं अचूक उपाय से मृतात्मा शांति के लिए महामृत्युंजय जप करवाना जा सकता है। इसका प्रभाव से पूर्व जन्म में सभी पाप नष्ट हो जाता है। और पितृदोष की सरल उपाय मैं आपको बताता हूँ। पितृदोष अगर आपका लाइफ में ऐसे हो रहा होगा, घर में झगड़ा हो रहा होगा, घर में धन का अभाव कमी हो रहा, शादी के लड़का लड़की के शादी के लिए प्रॉब्लम हो रहा होगा, ऐसा अगर है तो आपको पितृदोष है तो उनके शांति के लिए मैं सरल टिप्स आपको बता रहा हूँ, उसको कीजिए। घर में कभी भी गीता पाठ करवाता रहना चाहिए। अगर घर में हर दिन आप गीता पाठ करते हैं तो पितृदोष आपको नहीं लगेगा और पितृदोष कट जाएगा। प्रत्येक अमावस्या को ब्राह्मण को भोजन अवश्य करवाएँ। प्रत्येक दिन आपका जो ब्राह्मण है या पूजक जो है, जो आपका घर में आके पूजा करते हैं, उनको प्रत्येक अमावस्या के दिन उनको घर में बुला के उनको खाना देना चाहिए। ब्राह्मण को भोजन में पूर्वजों की मनपसंद खाने वस्तुएँ अवश्य बनाई जाए। अगर आप चाहे आपका पिता हो या माता हो, उनके लिए अगर कोई किसी ब्राह्मण को खाना देना दे रहे हैं तो उनके पसंद का जो खाना है उनको दीजिए, उनको अवश्य मिल जाएगा। ब्राह्मण भोजन में खीर अवश्य बनाए। अगर आप ब्राह्मण को खाना दे रहे हैं उनके लिए खीर जरूर उनको दिए। यज्ञ एवं पवित्र ब्राह्मण को श्राद्ध में चांदी के पात्र में भोजन करवाए। अगर अच्छी ब्राह्मण हो जो आपको पुरोहित हो, उनको श्राद्ध के दिन आप चांदी के पात्र में उनको भोजन करवाए। स्वर्ण दक्षिणा सहित दान करने का अति उत्तम फल की प्राप्ति होती है। अगर खाने खाने के बाद उनको कुछ दक्षिणा दे दीजिए, इससे आपका फल चार गुना बढ़ जाएगा। पितृदोष के शांति करने पर सभी परेशानियां अपनी आप समाप्त होने लगती है। मानव सफल होता है, सुख ऐश्वर्यपूर्ण जीवन व्यतीत करता है। अगर आपको राशि में या आपका ग्रह में पितृदोष है तो ये जरूर करवा लीजिए। आप देखे होंगे कि जितना आपका पितृदोष खराब होगा, जितना धन आप कमाएंगे, जितना पैसा आप कमाएंगे, आपको नहीं रहेगा आपके पास। घर में हर टाइम कल कलह रहता है, घर में शरीर खराब रहता है और झगड़ा ज़्यादातर रहता है और पैसा आपका घर में नहीं टिकता। और पितृदोष ऐसा चीज़ है, आपको इससे कोई नहीं बचा पाएगा कब, क्योंकि इससे आपको खुद करना है। आपका पितृ लोग कभी भी अगर आपको ऊपर अशांति है, अगर ऊपर में वो लोग देखते रहते हैं कि आप क्या काम कर्म कर रहे हैं, अगर आप अच्छा कर्म करेंगे तो आपके लिए वो आपको फल देंगे, अगर बुरा कर्म करेंगे तो आपको बुरा फल मिलेगा। और कभी भी ये मत भूलिएगा कि पितृदोष जरूर लगता है और इसको बचने के लिए सही तरीका है कि आपको उनके लिए श्राद्ध या तर्पण करना चाहिए, इससे आप बच सकते हैं। और पितृदोष सबसे बड़ा दोष है, इससे आप नहीं बच पाएंगे। और कोशिश कीजिएगा कि पितृदोष हर साल सबका आता है, पितृदोष निवारण करने के लिए पूजा आता है हर साल, तो कोशिश कीजिएगा हर साल उनको पितृदोष का जो भी पूजा होता है, श्राद्ध है, उनको हर साल आप कंटिन्यू कीजिए। और घर में अगर उनका पितृदोष का फोटो है आपके घर में, उनका फोटो पर माला चढ़ा के उनको थोड़ा पूजा करिए और हर दिन उनका फोटो में उनका चरण छू के बाहर जाइए, क्योंकि पितृदोष अगर आपको पर शांति रहेंगे, लाइफ में चाहे जितना भी बड़ी बड़ी समस्या हो आपको दूर हो जाएगा। अगर पितृदोष आपको लगता है, जितना बड़ा सरल काम भी हो आपको बहुत बड़ा लगेगा। अगर मेरा चैनल देख रहे हैं, वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लग रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए कुछ पैसा नहीं पड़ता है, बिल्कुल फ्री है। और सब्सक्राइब करने के बाद साइड में बेल आइकन आएगा, उसको दबा लीजिए। जब भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। और पितृदोष को निवारण के लिए सबसे अच्छा है हर साल आप पितृदोष को श्राद्ध करते रहिए। धन्यवाद। अगर और कुछ जानकारी आपको चाहिए या कुछ पूछना चाहिए तो मेरा वीडियो में मेरा नंबर है, आप मुझसे बात कर सकते हैं। और कौन सा टॉपिक में आप वीडियो देखना चाहते हैं, वीडियो कमेंट में कमेंट दीजिए और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, क्योंकि बहुत सारे कस्टमर वीडियो तो देखते हैं, लाइक करना भूल जाते हैं। धन्यवाद, नमस्कार।